हमारे देश में प्राचीन समय से महिलाओं के बारे में जो विचार है तो उनको अत्यंत बड़ा स्थान दिया है। शक्ति स्वरूपा जगदम्बा का रूप उनको हम मानते हैं। एक तरफ विचार में ऐसा है और दूसरी तरफ व्यवहार में देखा तो उनकी हालत बहुत खराब है। अब ये तो ठीक है कि उनको भगवान बना के मंदिर में बिठाकर पूजने की भी जरूरत नहीं और उनको एकदम दासता की कड़ी में ढकेलने की भी जरूरत नहीं। वो महिला समाज का एक हिस्सा होने के नाते समाज जीवन के सब प्रयासों में बराबरी की हिस्सेदार है, बराबरी की जिम्मेवार है और उस तरह ही उनके साथ व्यवहार होना चाहिए। लेकिन ये इस ढंग से नहीं होना चाहिए कि बेचारे महिला समाज का हम उद्धार करेंगे। जो देखते हैं हम, नित्य अनुभव भी आप लोगों को आता होगा कि कई मामलों में महिलाएं पुरुषों से ज्यादा समर्थ है। जो काम पुरुष करते हैं उससे उसी काम को अधिक अच्छा वो कर सकती है। ये कई क्षेत्रों में आज सिद्ध हो रहा है। उनको सशक्त करने की जरूरत है, उनको वो स्वतंत्रता देने की जरूरत है और ऐसे काम करने के लिए उनको प्रबुद्ध बनाने की जरूरत है। तो अपने घर से प्रारंभ करके समाज के क्षेत्र तक सर्वत्र मातृशक्ति जागरण का काम होना चाहिए। संघ की इच्छा है, संघ के स्वयंसेवक और संघ के साथ जुड़े हुए परिवारों की महिलाएं, स्वयंसेवक जो अनेक संगठन चलाते हैं उसमें बराबरी से सहभागी महिलाएं मिलकर ये काम करती है। महिला और पुरुष परस्पर पूरक है। जीवन बनना है तो इन दोनों का होना और बराबरी से सारा भार उठाकर काम करना, निर्णय से लेकर तो दायित्व तक सारी बातें बराबरी से उसमें सहभागी होना, इसकी आवश्यकता राष्ट्र निर्माण के लिए रहेगी। ये संघ का सुविचारित मत है।